हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स मेरे चैनल Ruralindiavlogs में आपका स्वागत है। कैसे हो फ्रेंड्स आप? I hope friends आप सब स्वस्थ होंगे, अपने अपने घरों में मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं आज आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा Simple सा डिजाइन लेके आई हूँ। बहुत ही Simple सा डिजाइन है ये, और दो ही सिलाइयों का ये डिजाइन है। बैक साइड से डिजाइन इस तरह दिखता है, ये इसकी बैक साइड है। इस डिजाइन को फ्रेंड्स आप किसी भी project में बना सकते हैं, चाहे वो लेडीज स्वेटर हो, जेंट्स स्वेटर हो, Jacket, Maflar, ब्लैंकेट, बच्चों के ड्रेस, किसी भी project में आप इसे बना सकते हैं और किसी भी तरह की वूल में इसे आप बना सकते हो। ये दो फंदों का डिजाइन है, दो फंदे दो फंदे दो फंदे दो फंदे, इस तरह का ये डिजाइन है और दो ही सिलाइयों का सिर्फ ये टोटली डिजाइन है। ये देखिए दो ही सिलाइयों का डिजाइन है और डिजाइन जो हमारा उल्टी साइड से स्टार्ट होगा, रॉन्ग साइड से हमारा डिजाइन स्टार्ट होगा। तो पहला फंदा हमने उतार लिया, ये दो फंदे, एक दो, पहला हमने इस फंदे को बनाना है। ये देखिए इस फंदे को हमने इस तरह बना लिया, फिर जाली डाली, फिर फ्रंट वाला फल फंदा हमने इस तरह बनाना है। ये देखिए फिर छोड़ देना है। ये देखिए दो फंदे हैं, पहले इस फंदे को बनाएंगे हम इस तरह, ये फंदा बना दिया, अब जाली बनाई, फिर फ्रंट वाला फंदा बना के छोड़ दिया। ये देखिए इस तरह, पहले पीछे दूसरा फंदा बनाया, फिर धागा लपेटा, फिर फ्रंट वाला फंदा बनाया। ये देखिए इसी तरह, ये देखिए इस तरह, ये देखिए दो फंदे हैं, पीछे वाला फंदा हमने पहले बना लिया, फिर धागा लपेटा, जाली डाली, फिर फ्रंट वाला फंदा बनाया। दो फंदे के हमने ये देखिए तीन तीन फंदे बना रखे हैं। ये देखिए, ये देखिए एक फंदा, जाली बनाए दो और ये तीन, एक फंदा, जाली बनाई दो और ये तीन, एक फंदा, जाली बनाई, ये तीसरा फंदा। ये देखिए ये पहला फंदा, फिर दो फंदे हो गए, अब ये तीन फंदे हो गए। ये देखिए इस तरह एक फंदा, अब जाली डाली, दो फंदे हो गए, अब ये तीन फंदे हो गए। इस तरह आपने दो फंदे के तीन फंदे बनाने हैं इस तरह। ये देखिए दो फंदे के तीन फंदे बनाने इस तरह, और ये लास्ट वाला फंदा मैंने उल्टा बना लिया इस तरह friends. Second row right side से, ये देखिए पहला फंदा उतार लिया, अब धागा अंदर के, ये तीन फंदे हमारे, तो ये पहला फंदा फंदा हमने उल्टा करके बनाना, फिर धागा बाहर करना। अब ये एक जाली वाला एक दूसरा, इन दो फंदों को हमने सीधा करके इस तरह बनाना है। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, और ये दो फंदे हमने इस तरह सीधा करके बनाने हैं, ठीक है। ये देखिए ये तीन फंदे हैं, एक फंदा तो हमने उल्टा बना लिया, फिर धागा बाहर किया, दो फंदे हमने सीधे बना लिए, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे। इस तरह आपने ये देखिए एक फंदा उल्टा बनाया। तीन फंदों में से पहला फंदा हमने उल्टा बनाना, ये देखिए तीन फंदे हैं तो हमने पहला फंदा उल्टा बना लिया और ये दो फंदों के हमने एक कर दिए। फिर धागा अंदर किया, एक फंदा उल्टा और ये दो फंदों के हमने एक कर दिए, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर दिया। इस तरह आपने ये देखिए एक फंदा उल्टा बनाया, दो फंदों का एक कर लिया, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर लिया और ये लास्ट वाला फंदा भी मैंने उल्टा बना दिया। ये देखिए ये सेकंड रो बन के हमारा डिजाइन इस तरह बनता है, ठीक है। अब फिर मैं दोबारा आपको बताती हूँ। थर्ड रो फर्स्ट रो की तरह पहला फंदा उतार लिया, धागा अंदर किया। अब एक दो फंदे हैं, पीछे वाले फंदे को हमने इस तरह उल्टा करके बनाना है, फिर जाली डालनी है। दो फंदे बन गए, फिर एक फंदा फ्रंट वाला फंदा बनाया, तीन फंदे बन गए। ये देखिए इस फंदे को पहले दूसरे फंदे को बनाया, फिर जाली डाली, दो फंदे हो गए। अब फ्रंट वाले फंदे को बना लिया, तीन फंदे हो गए। ये देखिए पहले पीछे वाला फंदा बनाया, जाली डाली दो, अब ये तीन। ये देखिए इसी तरह एक जाली डाली दो और ये तीन।
एक जाली डाली दो और ये तीन। ये हमारी थर्ड रो जो है फर्स्ट रो की तरह मैं दोबारा आपको बताने जा रही हूँ कि किस तरह डिजाइन को हम आगे बढ़ाएंगे। ये देखिए दूसरे फंदे को बनाएंगे, फिर जाली डालेंगे, एक फंदा बन गया और और एक और तीन फंदे बन गए। ये देखिए एक फंदा बन गया, धागा लपेट लिया हमने दो, फिर तीन, एक धागा लपेटा दो और ये बन गया तीन। इस तरह आपने ये देखिए एक, ये तीन, तो एक तीन, दो और ये तीन, तो एक दो और तीन, ये देखिए एक धागा लपेटा दो और ये तीन, और लास्ट वाला फंदा मैंने उल्टा बना लिया। फोर्थ रो राइट साइड से ये देखिए पहला फंदा उतार लिया, धागा अंदर कर लिया। अब ये तीन फंदे हैं तो पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे, दो फंदों का एक कर लेंगे। ये हमारी सेकंड रो की तरह बनेगी फोर्थ रो। ये देखिए तीन फंदे हैं तो पहला फंदा हम उल्टा बनाएंगे और दो फंदों का एक कर देंगे बाहर की तरफ सीधा करके। ये देखिए एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर दिया, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर दिया। इस तरह आपने ये देखिए एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक बना दिया, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर दिया। इस तरह आपने ये पूरी रो बनानी है। ये देखिए इस तरह, इस तरह फ्रेंड्स, एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा और दो फंदे सीधे, एक फंदे। ये देखिए इस तरह देखिए कितना खूबसूरत सा डिजाइन लगता है देखने में, बहुत ही प्यारा डिजाइन दिखता है। दो फंदों का एक कर दिया, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर दिया, एक फंदा उल्टा, दो फंदों का एक कर दिया और ये हमारा लास्ट वाला फंदा, ये देखिए इस तरह फ्रेंड्स हमारे ये डिजाइन बनके तैयार होगा। तो फ्रेंड्स आपको मेरा ये डिजाइन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगने पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी जरूर करना। और फ्रेंड बेल आइटम जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन फ्रेंड्स सबसे पहले आप तक पहुंचे। और फ्रेंड्स इस डिज़ाइन के लिए ट्राई भी अवश्य करना क्योंकि बहुत ही आसान सा डिज़ाइन है, तो नए सीखने वाले भी इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन के लिए ज़रूर ट्राई करना। धन्यवाद, बाय बाय।